शिक्षा उस सेड़नी का दूध है जो पीएगा वो दहाड़ेगा डॉक्टर बी आर अमबेटकर जी की इसी को टेस्टिन के साथ मैं सुमित एक पर फिर आप सबका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल के उपर तो आज मैं आपके सामने पी एचडी का ये रिसर्ज इसको आज हम डिसकस करेंगे मुझे पता नहीं किसी उनिविश्टी का लेकिन अच्छा पेपर है इसके अंदर का फिर रिपीटेट कोशन पूछे गए हैं और जो कि हमारे एक्जाम के लिए बहुत ज़्यादा उप्योगी हो सकते हैं या फिर पीजीटी के लिए भी बहु इसका पहला उप्षन सही था प्लाटो का आप जानते हैं नाय का कॉंसेट दिया है जिसके निनों ने बताया था कि अपने तीनों वर्ग अपने कारें निर्वहन करें वही नियाय है आइडिया और फियोरिक गुफा का सिद्धानित के साथ जुड़ा हुआ है सामेवाद का पॉल्टिक्स किसने लिखिया है यह भी बहुत इंपोर्टेंट पुष्ट है काफ एकजाम में आती है तो ग्राम विलास ने लिखिया है हुमन नेचर इन पॉल्टिक्स तो इसका स्थी ऑप्शन सही था किसने कहा है कि व्यक्ति का जीवन एकाकि शूद घिनोना परशुव पॉल्टिक्स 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 पॉल तो यूध्य होता है यह बहुत फेमस कोटेशन है एरोल्ड हिटलर ने कहा है कि जब कूटमिर्दि कांत थो यूध्य होते हैं तो इसका फर्स्ट आप्सटन सही था साथवख कुष्ण है प्रधान मंतर सहित कुल मंतरों की संख्य अधिक नहीं होनी चाहिए तो यह था लोकसभा के अनदर 15% से अधिक नहीं होनी चाहिए मंतरों की संख्या और यह जब आया था किस केस में यहाई नेरेना यागी प्रस्ताबना सविधान का भाग नहीं है तो आप जानते हैं यह बेरुवारी केस वह था उसके निवारन के लिए एक जो मैकिंजम मनाया गया है वो इसी केस के साथ जुड़ा हुआ है मदन मोहन पंक्षी आयोग निक्थ हुआ था तो आप जानते हैं ये मन पंक्षी आयोग जो हुआ था ये सेंटर स्टेट रिलेशन्शिप के इंदराजी संबन्द के अध्यन के लिए ये हुआ था तो इसका फर्स्ट आप्शन सही था इन में से किस विचारक के लेखन में पर्थम बार दंदात्मक पंद्रती का प्रियोग हुआ तो आप जानते हैं दंदात्मक पंद्रती जो सबसे पहले जिन्नों ने दंदात्मक पंद्रती का विकास के था वो सुक्रात थे लेकिन उनने कहीं पर लिखा नहीं था तो लिख इसका गठन हुआ था निम लिखित में से कौन सकरात्मक सतंतता का समर्थक है तो पॉजेटिव लिवर्टी का जो जुड़ा हुए वो टी एच ग्रीन के साथ जुड़ा हुए है और आर नौजिक ने लिखिये पुस्तक अनार्किस्टेट एंड यूटूपिया इनकी एक पुस्तक आप जानते ही है और उनने जॉन रॉल्स सा काफी क्रिटीक किया है बेंथाम आप जानते हैं ये बेंथाम यूटेलेटरियम्ट जारी साथ जुड़े हैं और जॉन रॉल्स जो हैं और समाजिक सिध्धान सम्झत्रिकार जुड़े हुए है राज्ये का विज्ञान आरम एवं अंत राज्यस से होता है ये भी quotation based question है बहुत important quotation हमारे political science के एकजामें पूसा आता है इनका तो गार्णर ने बात कहिए राज्यति विज्ञान का आरम एवं अंत राज्यस से होता है तो इसका B option सही था रजनी कोठारी आप जानते हैं कास्ट इन इडिया ने लिखा है और भाद की राजनिती को प्रणों में बहुत काम किया है कॉंग्रेस सिस्टम भी रजनी कोठारी ने दिया था तो इसको भी देख सकते हैं तो ये कोठेशन दिया है रूसों ने बात कहिए रूसों का ये कोठेशन के लिए कोठेशन में कोठेशन बहुत आते हैं साइंस की मिमन्रिकर में से कौँन्सा सिध्धहन् से समयंधित नहीं है तो आप जानते हैं संब्स में स बहुत स्द्धहन दिया है तो इसमीद सही है sectorív और डिकनफली संपत्ती और राजे का उधवव तो इस संदर में उन्होंने कोई सिध्धान नहीं दिया है, तो इसका D option सही है, तो इसका D option सही था, निमनिकित में से किस ने the art of war लिखी है, तो the art of war जो लिखी है, वो मेकाबली ने लिखी है, मेकाबली the art of war के साथ जुड़े हुए है, और इन्होंने मेकाबली ने जर्नल विल और जर्नल विल का सिध्धान गया, इसके अंदर रियल विल और इन्होंने सबकी बात करिया है, तो the art of war के साथ जुड़े है, मेकाबली 17th question है, निन्हीं कितने सब कौन सा सतत्विकास का अभी लक्षन नहीं है, वो अन्यंत्रिन विकास यानि unrestrained development ये सतत्विकास का लक्षन नहीं है, तो ये भी आप देख लें, तो पेडिकर समानता है कि सिध्धान तरा धायरत होता है, ये सतत्विकास जो होता है, और परियावरन हर इसके बिना विकास करना, यानि विदाउट परियावरन को नुक्सान पहुचा है विना development करना, ये सतत्विकास के लिए आता है, भविशे के अभशक्ताओं से समझाता कि ये विना वरतमान अभशक्ताओं को संतुष्ट करना, तो ये भी है, लेकिन आन इंत्रिन विकास, तो इससे ये नहीं जुड़ा वो भारत और पाकिस्तान के वीचे, डूरेंट रेखा जो है, वो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के साथ है, और पाकिस्टेट भारत और स्रिलंका के साथ है, तो इस परकार से आप देख सकते हैं सभी का, तो जो इसका सही आंसर है, भारत और चाइना के विचार यूजी सी नेट के अंदर भी आया था ही कॉश्चन काफी रिपीटेट कॉश्चन है यह भी तो जो रोयल्स का जो नियाय का केंद्र बिंद्व है इंडिविज्वल यानि व्यक्ति वाद व्यक्ति से जुड़ा हुआ यह तो इसका फर्स्ट आप्शन सही था भाद का सरवोश नियालिक इसके द्वारा संग और राजयों के मध्य विवादों का अधी निर्मिट करता है तो यह करता है जो यूनियन और स्टेट के वी डिस्पूट होते हैं इसका जो सलूशन जो आता सबसे पहले है और इजिनल जूडिक्शन यानि परंभाविक छेतरा अधिकार के अंदर आता है तो इसका बी ऑप्शन सही था निम में से कौन से आयोग सम्विधानिक निकाये हैं तो इसमें से बताना हमें कौन से कमिशन स्टेटरी बोड़ी है तो राष्ट्य अनसूची जाती आयोग ये है निर्वाचन आयोग भी है और राष्ट्य अनसू योजना के सदस्य थे तो यह इसी मिशन के योजना के देहाद हमारत सविधान सभा का निर्माण हुआ था तो इसके सदस्य कोन-कोन से थे वह मतान था तो लाट पैठिक लॉएंस इसके सदस्य थे सरिस्ट्रफर किस्थ और एविय ऐलेकजंडर यह सभी कैपिलिट मिशन यह काफियादा डाउट वाला कोशन है क्योंकि युजी सी नेट में एक बार कोशन आया था यह तो इसको रिजेक्ट कर दिया था तो मैं आपके लिए इसको छोड़के जा रहा हूं वैसे मैं आपको बता दूँ तो यह जर्मनी के निवासी थे लेकिन बाद में इनोंने इ साध्यों की दोनों की पुष्टा यानि and justify the mean and justify mean करना चाहिए तो इसका फास्ट आप्शन सही था कौन से सभिधान संसुतन के मादन से समाजबाद इप्मत निर्पेक्स और अखंता शब्द को भारत के सभिधान में समाबेश्ट किया गया इसको यह question बहुत जादर important है काई पूछा गया है repeated है काफी जादा यह तो यह पूछा गया है यह बताया गया जो भारत के सभिधान के समाजबादी पंद्र पेक्स अखंता जो सब जोड़ा गया है वह 22 समिधान संसुदन 1976 के तहट के जोड़ा गया है यह इमर्जन्सी के टाइम और इसको आप याद रखें यह कई एक्जाम में पूछा गया है यह बहुता है आप सको यह करता है यह आप जानके रखेन नमर्खित में से कौन सा कारे स्थाने शासंतसे सम्मंदित नहीं है यह न इस 약간 स्वाश्ते सांद ह्ता की अरशन्शन् भश्तर करता है यह यह राजय करता करता है promotes लोग स्वास्ते स्वाच्ता और जन धिकार चेवां ये क्या आते स्थाने प्रशाशन के जो सरवजनिक विवस्ता होती है बनाया रखना मैंटेंस और पब्लिक और ये राज्ये करता है तो इसका डी ऑप्शन सही था और पंचाहिती राज विवस्ता के अंदर आप जानते है 29 विशय होते हैं और मुनिस्पैलिटी के अंदर आइं 18 विशय होते है ये भी आप जानके रखें जो political determined objective तो इसको पूरा करना ही public education का काम है, तो ये वुड्रो विल्सिंग साथ ये कथन जुरा हुआ है, लोक लेकर समयती में लोक सभा के सदस्थे कितनी होते हैं, तो आप ये जानके रखें, इसके अंदर total 22 सदस्थे होते हैं, सभी उद्दम वित पर निर्भर है, अते कोशागार पर सारवधिक ध्यान दिया जाना चाहिए, यह किसने कहा है, आल इंटरप्राइज डिपेंड ओंदा मनी, हैंस मैक्सिमाइज अटेंशन शुड़ बी गिवन टू प्रिजुरी, कोटल्या ने कहा है, कि जो राजने के जितनी भी सेवाइं होती है, वो सारे कार्य होते हैं, वो वित्किया दार पर निर्भर होते हैं, तो इसका बहुत जाल ध्यान रखना चाहिए, तो इसका यह जुड़ावाथा कोटल्या के साथ, इनमें से अखिल भारते सेवाइं नहीं हैं, तो यह भी मैं आपके लिए छोड़ कर जागा हम यह कोशन क्योंकि इसमें भारते फॉरस्ट सेवा भी है, अड्मिनिस्टेशन भी है, इंडर्न पुलिस सेवा भी है, प्रशास्निक सेवा के अधर आती हैं, तो इसके अंदर मैं यह कोशन में को समझ में नहीं आया है, क्योंकि इनोंने के लियादद से दिया है, गल्थ होना चींद है, मैं रिख्या द्सेक, क्योंकि भारतेवन सेवा भी है, प्रशासिक सेवा भी है, फुलिस सेवYour coffee और विदेश सेवा, ये सबी कही न कहीन आ खीला भारतेव सेवा है। तो पंचायती समीती सदस्य बनने के लिए नियुनतम आया है, तो नियुनतम आया जानते हैं पंचायत सदस्य के चुनादों लगने के होती है, वो 21 वर्स है, तो इसका ज़िया आज़र था, 21 वर्स, यहनि B आप्शन इसका सही है, सविधान के 21 अनुचेत में आठेज संसद के दोनों सद्नों में सहयुक्त अधिवेशन के अध्यक्सता कून करता है, यह करता है, जो लोक सफा का अध्यक्स होता है, वो करता है, और ये आर्टिकल 108 के तहत यह वेवस्ता की गई है, और एक चीज़ आतर रखें, ये समाने विधायक के ओपर हो सकता है अगर कोई संसद, समिधान से निलिटेट कोई अगर विधहक होता है, संसोदन होता है, तो उससपर यह संसद को राजिय सूची में दिए गए, किसी विशेज पर कानून दानेका अधिकार देता है, तो यह देता है, जो संसत को देता है अधिकार यह आर्टिकल दोसो उनन्चास के तहर्द बी ऐसिन का सही है दोसो उनन्चास के तहर्द संसत जो है राजय सभा को विशेज कानून राजय के संभरे मिलाना की विशेज सक्तियां है इसके पास which is not an organ of UNO UNO का कौन सा मुख्य अंग नहीं है तो आप जानते ही है जो UNESCO है ये इसका साथ नहीं जुड़ा हुआ है बाकी महासवाब भी है सुलक्षा परिशत भी है सचीवाले भी है तो जो UNESCO है ये इसका अंग नहीं है कौन सा देश सार का सदस्य नहीं है तो बहुत सिंपल कोड़ेशन था ही आप जानते ही है जो मयन्मार है मयन्मार इसका सदस्य नहीं है और बाकी इसके से सारे सदस्य है 1945 में इसकी मतलब ये बनाया गया था और जो इसका हैड कॉर्टर है वो कार्टमांडू के अंदर ये याद रखें और जो बांदेश के उस टाइम मुझी बूर रहमान जो प्रहान मिंत्री थे उनके कहने उन्होंने बहुत इनिशेटिव किया था उनके कारण ये आया था अस्तित्व में तो इसका जो सही आंसर है सार्क का सदस्य नहीं है मैं अमार इसका सदस्य नहीं है सार्क का वितापात में कौन सान उचेट समंदित है वितापात जानते हैं तिनसो साड़ समंदित है तिनसो जो बावान है वो राजे में आपात का से समंदित है देश में आपात का समंदित है और लेकिन जो 360 है वो देश के अंदर वित्या पात का से समन्निद है लेकिन यह आज तक भारत के नदर लगी नहीं है यह भी एक प्रत्प है संप्रुमता राजे की सरवत इक्षा है Sovereignty is the Supreme Will of the State तो यह किस ने कहा है तो यह कहा है विलो भी ने विलो भी ने कहा है यह संप्रुमता राजे की सरवत इक्षा है तो C option इसका सही था विलो भी सही जुड़ावाय कथन भारत की विदेश नीती के धार्वत तत्म को उनके अस्तित्व में आने के करवानुसार लगाई है तो आप जानते ही है जो पंशील आया था वह 1254 के अंदर आया है गुज्ड़ाळ ॏक्ड़ के अंदर तो इस परकार से इसका हमाएक हो दहता है उसका क्रेक्ट आंसर था वह डीसका सही आंसर स्था तो आप इसको मिला सकते हैं सब्सक्राइब भारत पर और सोवियाथ मैतिक संब्द्द उसके बाद पुजND के अंदर उसके बाद आया था उननीस से खतर के अंदर भारत और सोवियात का मैत्री संभन्द फिर उसके बाद आया है लोकिस्ट पॉलिशी फिर उसके राया गुज्राल सिद्धान किसने 1857 के विद्रोव को सतंत्रा का प्रत्थम तो बहुत इंपोर्टेंट कोशन है ये वीडी सावरकर जी ने जो 1857 के विद्रोव असको प्रत्थम युद्ध सतंत्रा युद्ध का है अभी भारत संस्ता के साथ ये जुड़े वे थे यह आत्या रखें हिंदुत के अपर उ युद्ध युनानी पत्रदी के अनुसार अनेको द्वारा शाषन के विक्रुत रूप में जाना रहता है तो यह किस रूप यह किस का है तो इसको प्रत्थम अध्यक्ष था तो आप जानते हैं 2015 के इंदर इसकी स्थापन वे नितियायोग की और जो इसका अध्यक्ष होता है वह भार्त का प्रधानमंतिर होता है उससão में भार्त के प्रांमंतिरी दौक्टर सौरिमांः कीजिएगा नरेंदर मोदी जी थे नरेंदर मोदी जी जिसके इंदर साथ स्था स्य sentiments सही है निम में से कौं सा प्रतिनिषित सिधानत अधवा मौडल नहीं है तो आप जानते हैं परतिनिषित का पाकी निया सब्सक्त, PRADATSH, और सर्वंध्य यह सब खता है लेकिन जो जनादेश नहीं है तो इसका सही है सामुदाइक विकास कारेकरम किसके अनुस्ताप पर पारंभुआ तो सामुदाइक विकास कारेकरम जो 1952 के अंदर आया था ये किस समीति के अंसनसापय आया था ये बल्वंतराई महता की समीति के अंसनसापय आया था तो इसका D option सही था मानव अधिकार की फिश्व जनित घोष्टना बहुत रिप्रिटेट कोशना कई जाने पूछा गया है 10 दिसंबर 1948 के अंदर हुमन ब्राइट डिकलेशन हुआ था तो जो इसका सही आंसर है बी अप्शन का सही है लोकादलत का परांप परांप करता कों है तो लोकादलत का परांप करता है वहाँ सबसे पहले 1927 के अंदर साइमन कमिशन आया था फिर उसके बाद पर्थम गोल में सम्मेलन जो हुआ था इसका जो सही मैचिंग में आपको दा आता हूं 48 नंबर कोश्टन है तो इसका सही मैचिंग है सबसे पहले सायमन आयो गाया था फिर उसके बाद पर्थम गोल में सम्मेलन 1930 के अंदर हुआ है फिर उसके बाद जो हुआ था वो गांधी एरिमिन पैक्ट हुआ है और उसके बाद सचला लाश्न मोवद था कमेल अवर्थ तो इस प्रकार से इसका मैच था पष़तन्त एक ऐसी साशन पदत्ती है जिसमें परतेक वैक्ति का एक भाग है प्रज़र्ट अंदर एक 80 शाषन प्रदत्ति है जिसमें प्रतेक वैक्ति का एक भाग है किसने परिभाशित किया इसे तो यह परिभाशित करा है सीले ने सीले ने कहा है कि प्रज़र्ट अंदर डेमिटी से सच टाइफ ऑफ गौर्वर्णमेंट इन विच एवरिवर्डी है तो यह सब का कहीं कुछ नहीं को हिस्सा है तो यह बहुत प्रज़र्ट पुस्तक किस ने लिखी यह बहुत ज्यादा आप जानते ही है जैस मिल ने ओन लिवर्टी लिखी है तो इन्होंने सतंत्ता का आइडिया रहा था तो इस परकार से यह था अगर किसी को कॉशन पेपर अब अपने मेरी वीडियो को अपने नाम रॉशन कीजे अपने परिवार का नाम रॉशन कीजे इसी उनले साथ ठैंक यू सो मच पर वाशिंग माई वीडियो दिल से आप सभी का अभार